नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? फिर से स्वागत करता हूं मेरे एक न्यू व्लॉग पर, Big Boss 17 का न्यू अपडेट लेकर। जैसे मैंने आप लोगों को फिर से बता दिया गया था कि क्या होने वाला है आने वाले दिनों में। तो रोस्टिंग वीडियो, रोस्टिंग एपिसोड आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं, किसका रोस्ट आपको सबसे बेटर लगा था। तो उसी हिसाब से कंटिन्यू करते हुए आपने अगर रोस्ट देखा होगा तो एक नया मेहमान आया था जो बाकी कंटेस्टेंट्स को रोस्ट स्क्रिप्ट लिखने के लिए मदद किया गया था, जबकि मुनव्वर को वो हेल्पफुल नहीं मिली थी, थोड़ी बहुत हेल्प मिली थी, जहाँ पर मुनव्वर ने अपना खुद का दिमाग, ऐसी वो रोस्टिंग किंग है तो वो खुद से अपना दिमाग लगाकर एक रोस्ट बनाए थे अंकिता, विकी, ईशा, इन लोगों के ऊपर। तो जैसे एपिसोड आप देखोगे जो टेलीकास्ट हुआ कल के एपिसोड में, यहाँ पे आपको फिर से देखने को मिला था कि ये रोना धोना जो है ना वो काफ़ी कंटिन्यू चल रहा है अंकिता का टुवर्ड्स विकी की तरह जो बिहेवियर है। तो हमें जो देखने को मिला है एपिसोड में और काफ़ी ज़्यादा जो सेलिब्रिटी कंटेस्टेंट्स के ऊपर से पता चल रहा है कि ये हो सकता है अंकिता का ये सिंपैथी गेन करने का प्लान है। ये ज़्यादातर बहुत ज़्यादा कमेंट आ रही है ट्विटर पे, तो इस वजह से मैंने सोचा कि आपको एक बार बता दूं कि क्या आपको भी यही लगता है कि अंकिता का ये प्लान है सिंपैथी गेन करना, क्योंकि अभी आने वाले वीकेंड के बारे में आपको देखने को मिलेगा सलमान खान इस बार होस्ट करेंगे वीकेंड के बार, और जहाँ पर तीन लोग आएंगे कंटेस्टेंट्स के फैमिली के बीच में, जो होगी विकी की भाभी, अंकिता की मम्मी और मनारा की बहन। तो इन दोनों से काफ़ी ज़्यादा तीखे सवाल पूछे जाएंगे, अपने अपने जो पक्ष में जो बात होती है वो रखे जाएंगे। तो जैसे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे कुछ आपको जैसे रोस्टिंग ख़त्म होता है हमें को देखने को मिला है यहाँ पर काफ़ी मनमुटाव होता है, जहाँ पे अंकिता ईशा से बात शेयर करती है कि ये क्यों करती है, और जहाँ पे हमें देखने को मिलता है कि मनारा ये जानबूझ कर करती है, जो हमें भी ये फील हुआ है। तो मैंने सोचा कि आपके सामने रख दूँ ये बातें, अगर आपको भी ये लगता है। तो जैसे एपिसोड ख़त्म होता है तो यहाँ पे हमें को देखने मिला एलिमिनेशन, जिसको मैंने अपने आप से पहले ही प्रेडिक्ट कर दिया था। तो जैसे वहाँ पे रोस्टिंग ख़त्म होता है तो उन्हें बिग बॉस लास्ट में कहते हैं कि हम ये जो सेटअप लगाए तो रीज़न है उसका पीछे सेटअप लगाने का, तो इसको हम लोग एलिमिनेशन पे करते हैं। तो वहाँ पे लाइव ऑडियंस पोलिंग होती है और वहाँ पर चार नॉमिनेशन जो थे टॉर्चर टास्क के थ्रू वो थे ईशा, विकी, अंकिता और आयशा। तो इन चारों लोग हाथ पकड़ के खड़े होते हैं और यहाँ पे नॉब जो एलिमिनेशन हुआ जाता है, जो एपिसोड में अभी तक टेलीकास्ट नहीं किया बट वीकेंड के वार पे दिखाया जाएगा कि आयशा एलिमिनेट हो जाती है, एलिमिनेट हो जाती है, घर से बाहर हो जाती है आयशा। तो जब सवाल पूछा जाता है कि हमें आप, आप ऑब्वियसली अगर आप Big Boss 17 फॉलो कर रहे हो तो काफ़ी ज़्यादा मीडिया पे दिख रहा है कि विकी का जो फैमिली है उनका काफ़ी इंटरव्यू लिया जा रहा है, स्पेशली उसकी मम्मी, जिसने काफ़ी बड़ा स्टेटमेंट दिया था हाल ही में कि अंकिता की उनकी शादी से रिश्ते में वो खुश नहीं है बेसिकली ये कमेंट आया गया था। तो इसी के ऊपर सलमान खान ने ये सवाल पूछा विकी की भाभी को, सिंस वो प्रेजेंस थी Weekend Ka Vaar में, तो उनसे पूछा गया कि क्या आप आ, इस रिश्ते से आ, खुश नहीं हो, जैसे आपकी सासू माँ ने एक, एक स्टेटमेंट दिया था। तो अंकिता के माँ ने बोलने लगा कि मुझे भी समझ नहीं आया कि ऐसा क्यों बोला गया। तो ये एक्सप्रेशन देखने को मिलता है कि अंकिता और विकी भी काफ़ी चुप रहते हैं। तो ये देखने को पता चला कि आगे इनके रिश्तों में क्या होने वाला है। जहाँ तक सेलिब्रिटी का सवाल आ रहा है, ये यही बोल रहे हैं कि ये सिंपैथी गेन है, क्योंकि हमने जब रोस्ट करते हुए देखा ना तो हमें काफ़ी कुछ देखने को समझ आया था थ्रू ऑडियंस पोल। ये हो भी सकता है कि ये काफ़ी स्क्रिप्टेड हो, क्योंकि जब Bigg Boss 17 में जो ऑडियंस आते हैं वो एग्जैक्टली पूरी प्रॉपर जनता होती नहीं है। तो अगर जनता के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो हो सकता है कि ये आ, ये Bigg Boss 17 में जो लोग आए हैं ये स्क्रिप्टेड है, क्योंकि काफ़ी देखने को मिला, जो सपोर्ट मिला है वो मनारा को मिला था, मुनव्वर को मिला था और आपका अभिषेक को मिला था। क्योंकि रिसेंटली किशोर मर्चेंट का भी आ, एक ट्वीट आया था जहाँ पे उन्होंने दिखा रहा कि अभिषेक काफ़ी काफ़ी मतलब स्क्रैच से स्टार्ट किया, इतना अच्छा सा परफॉर्मेंस दिया था और एंड में मुनव्वर ने उसको बड़ी बड़ी बखूबी से एंड किया था। और हाल फिलहाल में हमने रणविजय का भी एक ट्वीट देखा था, तो उसमें भी हमने देखा कि उसमें भी आपने लिखा था कि अभिषेक कुमार वॉज लाइक, जब वो इनिशियली स्टार्ट किया तो लग नहीं रहा था कि विनर हो सकता है, बट अभी काफ़ी बड़ा टॉप कंटेंडर है। तो आप अपने हिसाब से बताएं कि आपके हिसाब से कौन है वो टॉप थ्री जो फिनाले वर्क में जाना डिज़र्व करते हैं, और आने वाले दिनों में कौन एविक्टेड होता है, कौन बाहर होता है। और भी मज़ेदारी बातें जानने के लिए Bigg Boss 17 में तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले मैं आपको ये लेटेस्ट अपडेट ला के दूंगा Bigg Boss 17 का जो भी होता है, क्योंकि हाल फिलहाल में हमें ये भी पता चलने को आया है कि बहुत जल्दी जो लाइव स्ट्रीमिंग आप देखते हो, एक्चुअली वो लाइव होता नहीं है। एक्चुअली जब आपको पता हो या ना पता हो, मैं आपसे आपको बता दूं कि ये लाइव स्ट्रीमिंग होता नहीं, क्योंकि अगर लाइव होते हो ना आप यूट्यूब पे अगर लाइव जाओगे तो आपको आप वहाँ एडिट नहीं कर सकते। अगर आपको छींक आ रही है ना, खांसी आ रही है, तो वो आपको दिखेगा कि आप छींक रहे हो या खांसी रहे हो, आप एडिट नहीं कर सकते हो। जबकि यहाँ पे आप जो लाइव स्ट्रीमिंग देख रहे हो, यहाँ पे जब कुछ होता है तो आप बिग बॉस बीप कर देते हो। इसका रीज़न ये पता चलता है कि ये लाइव नहीं होता, ये दो घंटा का अंतराल में एक ब्रेक लेने के बाद वो शूट होता है। तो यहाँ पर अभी बहुत जल्दी आपको देखने को लाइव स्ट्रीमिंग बंद हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे प्रिपरेशन चालू हो जाएंगे, कौन किस गाने पे डांस करेगा, कौन क्या बोलेगा, कौन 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 आएगा, सबके बारे में बात हुई जाएगी। जैसे भी मुझे खास कुछ लेटेस्ट अपडेट मिलती है तो मैं आपको सबसे पहले शेयर करूँगा। मेरे इस चैनल पे सब्सक्राइब करिए जानने के लिए। Till then take care.